हाई दोस्तों आज हम इस ड्रोइंग की प्रेक्टिस करेंगे इसके लिए सबसब पहले हम रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे 98 बाइफ 42 का हाइट देंगे 20 mm स्टार्ट करते टॉप लेंगे स्केच करेंगे सेंटर रेक्टेंगल लेंगे औरिजिन पॉइंट से एक सेंटर रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे डाइमेंशन देंगे 98 98 बाइफ 42 ओक्के करेंगे फ्यूचर में जाएंगे एक्स्ट्लूट बास बेस करेंगे हाइट देंगे हम 20 mm ओक्के करेंगे देन यहां कट करेंगे हम 6 mm का दोनो साइट से डिस्टैंस होगी 14 14 इस फेस को स्लेक्ट करेंगे स्केच करेंगे नार्मल करेंगे यहां हम कॉर्नर रेक्टेंगल का यूस करेंगे इस लाइन से एक रेक्टेंगल ड्रॉ करेंगे ओक्के करेंगे फ्यूचर में जाएंगे स्मार्ट डाइमेंशन में जाएंगे इस लाइन को और इस लाइन को स्लेक्ट करेंगे distance देंगे 14 same this line को this line को select करेंगे distance देंगे 14 height हमारी थी 6 mm ok करेंगे future में जाएंगे exclude cut करेंगे यहां हम select करेंगे through all ok करेंगे यह cut हो गया है part इसके बाद हम यह center portion को draw करेंगे breathe है 14 height होगी 21 plus 21, 42 इसके लिए हम center plane का use करेंगे right plane sketch करेंगे normal करेंगे corner rectangle का use करेंगे इस point से एक rectangle draw करेंगे dimension देंगे height देंगे 42 mm future में जाएंगे exclude boss base का use करेंगे यहां हम select करेंगे middle plane extrude करेंगे 14 mm ok करेंगे यहां हम round देंगे इस surface को plate का use करेंगे यहां हम select करेंगे full round plate फैली surface हम यह select करेंगे second surface third surface ok करेंगे मारा round create हो गया है यहां हम दो circle draw करेंगे circle हमारा होगा 12 mm का दोनों के बीच की distance होगी 50 इस surface को हम select करेंगे sketch करेंगे normal करेंगे यहां हम circle draw करेंगे dimension में जाएंगे यह circle हमारा 12 mm का था origin point से circle के center की distance 25 mm okay करेंगे future में जाएंगे exclude cut करेंगे यहां हम select करेंगे through all okay करेंगे all create हो गया अब इसको हम mirror करेंगे mirror करेंगे mirror यूस करेंगे center plane select करेंगे right plane cut को select करेंगे करेंगे okay करेंगे हमारा cut create हो गया इदर यह हमारा cut draw हो गया इस साइट then हम यह वाला circle draw करेंगे 20 mm का then 20 mm का diameter का hole create करेंगे इस surface पे इस surface को select करेंगे sketch करेंगे normal करेंगे circle लेंगे इस outer line को हम drag करेंगे center point मिलेगा यहां में circle draw करेंगे dimension में जाएंगे 20 mm डालेंगे 20 mm diameter होगा okay करेंगे future में जाएंगे extrude cut करेंगे through all okay करेंगे यह all create हो गया है यहां हम flat देंगे 5 mm का 4 edge पे flat use करेंगे यहां हम select करेंगे constant size flat flat देंगे हम 5 mm का हम 4 edge को select करेंगे हम 4 edge को select करेंगे करेंगे आइसोमेट्रिक व्यू देखेंगे कि हमारा पार्ड रेटी है थैंक्यू फॉर वाचिंग माई वीडियो मेरे वीडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें